हेलो फ्रेंड्स, आपने भरवा करेले प्याज लहसुन से बने हुए तेल में पकाए हुए तो बहुत खाए होंगे। आज हम बनाएँगे बिना तेल, बिना लहसुन, बिना प्याज के भरवा करेले। करेले बनाने के लिए यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के 250 ग्राम करेले लिए हैं। उसे पानी से धो करके अच्छे से पहले कपड़े से पोंछ लेना है, साफ़ कर देना है। यहाँ पर मैं करेले को धो करके कपड़े से पोंछ ले रही हूँ, जिससे इसमें पानी ना रहे। और करेले को चाकू से हम इस तरह से पीछे से और आगे से थोड़ा थोड़ा सा पार्ट निकाल देंगे और इसे फीलर से इस तरह से छील लेंगे। यहाँ पर मैंने पीलर से छील करके करेले को बराबर कर लिया है। ऊपर वाला पार्ट इस तरह से हमें छील लेना है छिलके को, और इस छिलके को फेंकेंगे नहीं, इसका यूज हम फिर आगे करेंगे, हम आपको बताएंगे, आगे वीडियो में बने रहें। और फिर चाकू से इस तरह से चीरा बीच में लगा करके करेले को, और इसमें से पहले देख लेंगे कि इसमें कीड़ा उड़ा ना हो। करेले में अक्सर कीड़े होते हैं, इसे जो है पहले हम काट करके चेक कर लेते हैं कि अंदर से कीड़े तो नहीं हैं बीजा बीजा में। करेला हमारा अच्छा है। और इसे एक चम्मच की सहारा से इस पहले किनारे से इसके एजेस छुड़ाएंगे। ये अंदर का बीजा निकालने के पहले छिलके से बीज के किनारे को छुड़ा लेना है और फिर चम्मच से इसे हम खाली करेंगे। यहाँ देखिए मैंने इसे अच्छे से खाली कर लिया है। आगे थोड़ा बहुत बचा था उसे पीछे के चम्मच से भी मैंने निकाल दिया। और इस तरह से वन बाय वन मैं सारे करेले को इसी प्रोसेस से पहले छील लूँगी इसके छिलके को, और फिर चाकू से काट करके इसके अंदर से सारे बीजे निकाल दूँगी। यहाँ मैं सारे करेले को इसी प्रोसेस से खाली कर ली हूँ भरने के लिए। आप देखिए इस तरह से मैंने सारे भरने के लिए तैयार कर लिए हैं करेले को खाली करके, और छिलका और बीजा को फेंकेंगे नहीं, साइड से रखेंगे। एक बर्तन लेंगे और उसमें इन करेलों को ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसमें डालेंगे थोड़ा सा वन फोर्थ चम्मच नमक और वन फोर्थ चम्मच हल्दी, और साथ में डालेंगे वाइट विनेगर आधा चम्मच। और इन सभी चीज़ों को हल्दी, नमक और विनेगर को डालकर करेला में इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है। अच्छे से अंदर से भी मिला देना है जिससे करेला का कड़वापन ख़त्म हो जाए। और ढक करके इसे दस मिनट के लिए हम रख देंगे। करेला थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा और मॉइस्चर छोड़ देगा, करेला हमारा कड़वा नहीं लगेगा। एक कढ़ाई को गैस पे चढ़ाएंगे, उसमें डालेंगे दो चम्मच मूंगफली के दाने इसे लो फ्लेम पर थोड़ा सा हम रोस्ट करेंगे बिना तेल के। यहाँ पर मैं इसे रोस्ट कर रही हूँ। अब डालूँगी panchphorn एक चम्मच, एक चम्मच souf, एक चम्मच राई दाना, एक चम्मच साबुत धनिया। इन सभी चीज़ों को डाल करके इसे लो मीडियम फ्लेम पर हमें भूनना है। जब ये भुन जाए, उसमें से खुशबू आने लगे तो गैस का फ्लेम करेंगे बंद और एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो मिक्सी के जार में डालकर इसका हम दरदरा पाउडर तैयार करेंगे। यहाँ मैंने पाउडर बना लिया और फिर मिक्सी के जार में छिलका और बीजा जो हम निकाले हैं उसको डाल करके इस तरह से इसका पेस्ट बना लेंगे बिना पानी बिना तेल के। और एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल। यहाँ मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है। सरसों के तेल में करेले बहुत टेस्टी बनते हैं। और उसमें डालेंगे ये छिलका और बीजा का जो पेस्ट तैयार किए हैं उसे। इसे डाल करके हम लो मीडियम फ्लेम पर इसे पकाएंगे और उसमें डालेंगे आधा चम्मच haldi powder और नमक आधा चम्मच। ये फीलिंग हम बना रहे हैं करेले की। ये पहले इस बीजा और छिलके को अच्छे से हम पेस्ट को भून लेंगे और फिर ये जो मसाला तैयार किए हैं मूंगफली, panchphorn और धनिया उनिया को मिक्स करके उसे हम इसमें डाल देंगे और साथ में डालेंगे अमचूर पाउडर। यहाँ पर हम एक चम्मच अमचूर पाउडर का यूज कर रहे हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला करके इस तरह से हमें भरने के लिए भरावन तैयार करना है। ये देखिए अच्छे से ये पक गया। गैस का फ्लेम करेंगे बंद और इसे निकाल देंगे एक बर्तन में ठंडा होने के लिए। यहाँ पर मैं इसे बर्तन में ठंडा होने के लिए भरावन को निकाल दे रही हूँ। जब थोड़ा ठंडा हो जाए तब इसे हम करेले में भरेंगे। अभी ये बहुत गर्म है, इसमें से भाप निकल रहा है। अब ये देख रहे हैं इस तरह से हम इसे फैला देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। ये जब ठंडा हो जाएगा तो इसे हमें करेले में भरना होगा। यहाँ पर दस मिनट हो चुके हैं, करेले को हम खोल के देखते हैं ढक्कन हटा करके। देखिए अच्छे से थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया, थोड़ा सा ये करेला अपना मॉइस्चर छोड़ दिया है। इसे करेला कड़वा एकदम नहीं लगता है। अगर हम ये विनेगर या नींबू दे करके इसे हम नहीं इस तरह से करते हैं तो करेला थोड़ा सा कड़वा लगता है और बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। बच्चों को करेला देना भी बहुत ज़रूरी होता है। अगर इस प्रोसेस से हम इसे बनाते हैं तो करेला हमारा बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगता है। ये हमारा भरावन भी ठंडा हो चुका है और इसी बीच में इस करेले को हम इस भरावन को अच्छे से भरना है। ये देखिए बहुत आराम से बहुत अच्छे से भर जाता है एकदम से। यहाँ पर मैंने करेले को इस तरह से भर लिया है। इसी तरह से वन बाय वन करके मैं सारे करेले को भर लूँगी। यहाँ पर मैंने सारे करेले को भर लिया है। आप देखिए एकदम अच्छे से भर गया है करेला हमारा और ये थोड़ा सा भरावन हमारा बच गया है। इसे हम वेस्ट नहीं करेंगे, साइड से रखेंगे, इसका यूज हम आगे बताएंगे। कढ़ाई को गैस पे चढ़ाएंगे और उस पर डालेंगे दो गिलास पानी।
यहाँ पर दो गिलास पानी मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ। जब पानी गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे एक स्टील वाली छन्नी। यहाँ पर इस छन्नी का यूज़ किया है मैंने। आप यहाँ पर आटा चालने की छन्नी का भी यूज़ कर सकते हैं और उसमें स्टीम करने के लिए इन कड़ा करेले को रखेंगे थाली में और इसे ढक करके 20 से 30 मिनट तक स्टीम करेंगे। यहाँ पर देखिए ये स्टीम होते हुए यहाँ हमारा 20 मिनट हो चुका है। एक बार करेले को चेक करते हैं, देखिए कितना अच्छे से स्टीम आ रहा है और कलर भी करेला के एकदम चेंज हो गया है। इसी चक्कू से या चम्मच से इस तरह से हम कट करके देखते हैं, कलेरा करेला एकदम से सॉफ्ट हो चुका होगा। यहाँ पर मैं चम्मच से कट के आके आपको दिखा रही हूँ, आराम से करेला हमारा कट जा रहा है। ये हमारा करेला अच्छे से पक गया है, स्टीम हो चुका है। इसे निकाल करके ठंडा करने के लिए रख देंगे और कढ़ाई में इस तरह से हमारा पानी बचा हुआ है, गैस बंद करके पानी को फेंक देंगे और कढ़ाई को फिर हम गैस पे चढ़ाएंगे। उसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। सरसों का तेल जब गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच सफ़ेद तिल। आप यहाँ पर सरसों दाने का भी यूज कर सकते हैं, काली वाली सरसों या पीली वाली सरसों। मैं यहाँ पे तिल का यूज़ कर रही हूँ, ये बहुत पौष्टिक होता है और यहाँ पर अगर हम इसे डालते हैं तो करेले का हमारा टेस्ट और पौष्टिकता दोनों ही बढ़ जाता है। यहाँ पर करेले को इस तरह से तिल में हम रख देते हैं। करेला पहले ही हमारा स्टीम होकर के कुक हो चुका है, इसलिए कोई टेंशन नहीं है। इसे रख करके हम ढक देंगे। एक मिनट ढकने के बाद जो है इसे हम खोल करके चलाएंगे। ये देखिए इस तरह से चम्मच से इसे पलट देंगे ताकि चारों ओर से ये हमारा करेला पक जाए और थोड़ा सा ब्राउन ब्राउन सा हो जाए। ऊपर से मैं ये जो बचा हुआ भरावन है वो डाल देती हूँ इन करेलों में। और देखिए एकदम भरावन निकल नहीं रहा है और ये हमारा करेला इस तरह से पक रहा है। ये एक साइड से हल्का सा ब्राउन हो चुका है, गोल्डन ब्राउन। दूसरी साइड से भी मैं इसे पलट करके इस तरह से ब्राउन कर लूँगी, गोल्डन ब्राउन। यहाँ पर देखिए हमारे करेला में हमारी ये सफ़ेद तिल चिपक गई है, तो कितनी देखने में यम्मी लग रहा है करेला। और इस तरह से हम चारों तरफ से पलट पलट करके चम्मच से हम इस करेले को हर तरफ से पका लेंगे। देखिए ब्राउन ब्राउन सा करेला हमारा देखने लगा है। और इस तरह से चारों तरफ से घुमा घुमा करके करेले को अच्छे से हम लाइट ब्राउन करके पका लेंगे। ये देखिए चारों ओर से हमारा करेला पक गया है। आप वीडियो में देख रहे होंगे कि देखने में कितना यम्मी, कितना टेस्टी लग रहा है करेला। और इसे अब एक सर्विंग डिश में हम निकाल लेते हैं। इस तरह से चम्मच से हम करेले को निकालते हैं। ये हमारा बिना लहसुन, बिना प्याज का और बहुत ही कम तेल, एक चम्मच लगभग तेल में ये हमारा भरवा करेला बनके तैयार है। एक बार आप भी इस करेले की रेसिपी को ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगा। और आपको पसंद आए तो अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.